जी हाँ, सभी को नमस्कार। Knowledge with NaveenLamba just enjoy study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। Current Affairs की जनवरी 2021 की ये पूरे महीने की वीडियो हम आपके सामने लेके आए हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, कहाँ पर हरियाणा के पहले जेल रेडियो की शुरुआत हुई है? तो हाल ही में हरियाणा के पानीपत जेल में जेल रेडियो की शुरुआत हुई है और जो जेल मंत्री है वो कौन है? रंजीत सिंह। इनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट, सबके लिए आवास योजना को कब तक पूरा करने का लक्ष्य है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट का प्लस हरियाणा गवर्नमेंट का सबके लिए आवास योजना इस लक्ष्य को प्राप्त करने का जो उद्देश्य है वो है 2022 तक का। क्वेश्चन नंबर थ्री, हरियाणा सरकार ने गरीबी रेखा के नीचे यानी कि बीपीएल परिवारों के लिए आय सीमा कितनी कर दी है? तो उनकी जो आय सीमा है एक लाख बीस हजार से बढ़ाकर एक लाख अस्सी हजार कर दी गई है। नेक्स्ट, निम्न कविताओं के रचयिता कौन है? तो हाल ही में ये कविताएँ रची गई हैं और इनके रचयिता कौन कौन है यह हमें आपको बता देते हैं। कविता का नाम है मेघ मेखला और दूसरी कविता नाम है रेशमी रस्सियाँ। ये दोनों की दोनों कविताएँ श्रीमती धीर खंडेलवाल आईएएस ऑफिसर है, श्रीमती धीर खंडेलवाल इनके द्वारा लिखी गई हैं और हाल ही में इनका लोकार्पण भी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, हरियाणा की किस पुलिस अकादमी को वर्ष 2016-17 के लिए हाल ही में सर्वश्रेष्ठ पुलिस अकादमी चुने जाने का गौरव प्राप्त हुआ है? तो मधुबन पुलिस अकादमी को हाल ही में 2016-17 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुलिस अकादमी चुने जाने का गौरव मिला है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूर्व मुख्य सचिव श्रीमती केशनी आनंद अरोड़ा को हाल ही में कौन सा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो श्रीमती केशनी आनंद अरोड़ा जो हमारी पहले मुख्य सचिव थी, इनको हाल ही में हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण की अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, हरियाणा में मतदाता दिवस कैसे और कब मनाया गया? देखो, वैसे तो आप सभी को पता है मतदाता दिवस हर वर्ष 25 जनवरी को मनाया जाता है। तो ये पूछा है हरियाणा में कब और कैसे, कब मनाया गया? 25 जनवरी को मनाया गया। कैसे? चंडीगढ़ में वर्चुअल तौर पर मनाया गया था। और ये मतदाता दिवस है, ये कौन से नंबर का था? ये 11वें नंबर का था। 25 जनवरी भारत निर्वाचन आयोग यानी कि ईसीआई की स्थापना का दिवस है।
जो 25 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया था। भारत निर्वाचन आयोग कब आया था अस्तित्व में? 25 जनवरी 1950 को। इसी दिन को 2011 में पहली बार मनाया गया था मतदाता दिवस के रूप में। क्वेश्चन नंबर आठ 12 जनवरी 2021 तक हरियाणा का वर्तमान लिंगानुपात क्या हो गया है? तो हरियाणा का वर्तमान लिंगानुपात 922 लड़कियाँ प्रति 1000 लड़कों पर हो गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, गणतंत्र दिवस पर किस किस ने कहां कहां झंडा फहराया? तो राज्यपाल की बात करते हैं, हरियाणा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य जी, इन्होंने चंडीगढ़ में, मुख्यमंत्री जी ने पंचकुला में और डिप्टी सीएम इन्होंने अंबाला में झंडा फहराया था। क्वेश्चन नंबर टेन, गुरुग्राम विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? तो गुरुग्राम विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 2017 में हुई थी, इनके जो वर्तमान कुलपति हैं यानी कि वाइस चांसलर, वो है डॉक्टर मार्कंडे आहूजा। और ये यूनिवर्सिटी कहां पर है? कांकरोला गांव गुरुग्राम में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, गुरुग्राम विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर मार्कंडे आहूजा ने विश्वविद्यालय का ध्येय वाक्य क्या दिया है? तो विश्वविद्यालय का जो ध्येय वाक्य है वो है विद्या जीवनाय न तू जीविकाय। क्या है? विद्या जीवनाय न तू जीविकाय, यह है विश्वविद्यालय का ध्येय। Question number twelve, Covid vaccine roll out का सफल कार्यान्वयन करने के लिए हरियाणा में कौन सा अभियान चलाया गया है? फिर पढ़ लेते हैं एक बार। कोविड वैक्सीन रोल आउट का सफल कार्यान्वयन करने के लिए हरियाणा में कौन सा अभियान चलाया गया है? तो ये चलाया गया है dry run. Okay, dry run. Question number thirteen, हाल ही में किस सांसद के लिए मोबाइल ऑफिस की शुरुआत की गई है? तो सांसद कौन है? सांसद संजय भाटिया, जो करनाल से सांसद है, उनके लिए मोबाइल ऑफिस यानी कि गाड़ी में ही ऑफिस की शुरुआत की गई है। करनाल से सांसद है संजय भाटिया जी। और हम बात करें विधायक की, तो करनाल से विधायक कौन है? हम्म, सीएम हमारे मनोहर लाल खट्टर जी, करेक्ट। ओके, हाल ही में हरियाणा के किस पोर्टल को डिजिटल इंडिया अवार्ड 2021 मिला है? तो किसको मिला है? अंत्योदय सरल पोर्टल को डिजिटल इंडिया अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 15, हरियाणा ने साल 2020 को किस वर्ष के रूप में मनाया था? तो ये मनाया था सुशासन वर्ष के रूप में 2020 को। याद रखेंगे, सुशासन वर्ष के रूप में। ठीक है, और सुशासन दिवस कब होता है? सुशासन दिवस 25 दिसंबर को होता है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार वर्ष 2021 को किस रूप में मनाने की तैयारी कर रही है? देखो 2020 को मनाया है सुशासन वर्ष के रूप में और 2021 को मनाएगी सुशासन परिणाम वर्ष के रूप में। याद रखेंगे भाई, सुशासन परिणाम वर्ष के रूप में। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस महिला का नाम एवरेस्ट की चोटी पर राष्ट्रगान गाने के कारण दर्ज हुआ है? तो यह है मनीषा पायल का। ये कहाँ से है? फतेहाबाद से। कुछ गलती से टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है ना तो भाई वो बता भी देना है और उनको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है। ओके, अगर सेट को क्लियर करना है तो स्टडी के साथ साथ पिछले सालों में आए हुए क्वेश्चन को पढ़ना है और मैं आपके लिए रेगुलर वही क्वेश्चंस लेके आ रहा हूँ। और बृहस्पतिवार या शुक्रवार से आपके लिए जो फ्रेश ऐसी क्वेश्चन लाए जाएँगे, आप भी देखते रह जाएँगे। तो इसके लिए आप लोग प्लीज इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें दोस्तों तक। क्वेश्चन नंबर 18, हरियाणा के स्वास्थ्य विभाग को सुशासन दिवस 2020 पर कितने पुरस्कार मिले हैं? स्वास्थ्य विभाग की बात हो रही है भाइयों, चार पुरस्कार मिले हैं। कौन कौन से? यूनिवर्सल टीकाकरण कार्यक्रम पर मिला है एक तो, दूसरा किसके लिए मिला है? ई संजीवनी ओपीडी के लिए, तीसरा आशा वर्कर्स का डोर टू डोर सर्वे जो करती है उसके लिए मिला है, और जो चौथा है आयुष्मान योजना के लिए मिला है हरियाणा को। चार पुरस्कार मिले हैं स्वास्थ्य विभाग को। क्वेश्चन नंबर 19 यानी कि 19, हाल ही में सुशासन दिवस पर हरियाणा सरकार ने अर्जुन अवार्ड, यानी कि 80 खिलाड़ी हैं हरियाणा में अर्जुन अवार्ड वाले जिनको अर्जुन अवार्ड मिला है। द्रोणाचार्य अवार्ड टोटल 15 है, ओके। ध्यानचंद अवार्ड 9 है। विजेताओं का मानदेय 5000 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? यानी कि अर्जुन अवार्ड वाले खिलाड़ी, द्रोणाचार्य अवार्ड वाले और ध्यानचंद वाले, ध्यानचंद अवार्ड वाले जो है खिलाड़ी, इनका जो मानदेय है पर मंथ 5000 से बढ़ा कर दिया है। कितना कर दिया है? बीस हजार रुपए मंथली कर दिया है। ध्यान देंगे, अर्जुन अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड और ध्यानचंद अवार्ड। अगर पूछ लिया जाए टोटल कितने लोग हैं, तो अर्जुन अवार्ड के टोटल आज की डेट में हरियाणा में 80 खिलाड़ी हैं। द्रोणाचार्य वाले जिनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है वो है 15, और जिनको ध्यानचंद अवार्ड मिला है वो है 9। इनका मासिक मानदेय बढ़ाकर 20,000 कर दिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस, हाल ही में सुशासन दिवस पर हरियाणा सरकार ने तेंजिंग नोर्गे अवार्ड विजेताओं का मानदेय कितना कर दिया है? पहले शून्य था, ज़ीरो था, और अभी कितना कर दिया है? सीधा बीस हज़ार रुपए मंथली कर दिया है। नेक्स्ट, हाल ही में सुशासन दिवस पर हरियाणा सरकार ने भीम अवार्ड, यानी कि टोटल भीम अवार्ड पाने वाले हरियाणा में कितने खिलाड़ी? 130 भीम अवार्ड विजेताओं का मानदेय कितना कर दिया है? तो ये कर दिया है पाँच हज़ार रुपए मासिक। पहले इनको कुछ नहीं मिलता था, अब ये हो गया पाँच हज़ार। नेक्स्ट, ताजा आंकड़ों के अनुसार हरियाणा सरकार ने फ़सल भरपाई योजना में कितनी फ़सलों को शामिल किया है? तो हाल ही में टोटल ये हो गई है 20 फ़सलें। इन 20 फ़सलों में 14 सब्ज़ियाँ हैं, दो मसाले हैं। मसाले कौन कौन से? हल्दी और लहसुन। इसके अलावा चार फल हैं। अब ये फल कौन है भाई? एक तो आम है, फिर किन्नू है, फिर बेर है और अमरूद है। टोटल 20 फ़सलों को भरपाई योजना में शामिल कर दिया है, भर, फ़सल भरपाई योजना में। क्वेश्चन नंबर तेईस, हरियाणा का नया नगर निगम मानेसर में कितने गाँव है? तो ये तो आपको शायद पता है भाई, उनतीस गाँव है। लेकिन एक क्वेश्चन और बन जाता है कि नया नगर निगम, ग्यारहवां नगर निगम जो है मानेसर, उसका क्षेत्रफल कितना है? तो यह है 124.32 वर्ग किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 24, अब हरियाणा में किस फ़सल के बने हुए बिस्किट भी मिलेंगे? यानी कि कौन सा फ़सल है जिसके बिस्किट भी अभी मार्केट में उपलब्ध हो जाएँगे? तो यह है बाजरा। हाल ही में गवर्नमेंट ने बोला है कि हैफेड के द्वारा बाजरे के बने हुए बिस्किट्स भी मार्केट में आएँगे। सुना नहीं होगा शायद भाइयों, मैंने तो सुना नहीं था। ओके, क्वेश्चन नंबर 25, अब हरियाणा द्वारा पंजीकृत महिला कामगारों को उनकी ज़रूरत का सामान खरीदने के लिए कितना मानदेय मिलेगा? क्वेश्चन फिर समझ लीजिए, जो महिला कामगार है, जो पंजीकृत है, गवर्नमेंट द्वारा रजिस्टर्ड है, जिन्होंने अपने नाम की रजिस्ट्री करवा रखी है, हम कार, कामगार बनना चाहते हैं या हम कामगार है, उनको सरकार द्वारा पर मंथ नहीं पर ईयर दिया जाएगा। कितना? इक्यावन सौ रुपए हर साल। कि, किस काम के लिए? भाई साड़ी खरीदनी है, सूट खरीदना है, चप्पल खरीदनी है, बहुत सारे और भी बहुत सारे खर्चे होते हैं, तो उनके लिए इन कामगारों को इक्यावन सौ रुपए पर ईयर दिया जाएगा सालाना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, हरियाणा सरकार द्वारा बेटी की शादी पर कन्यादान के रूप में कितना मानदेय कर दिया है? तो अभी बेटी की शादी पर यह कर दिया है इक्यावन हजार रुपए। ओके, क्वेश्चन नंबर 27, हरियाणा सरकार द्वारा हाल ही में मेव उत्तर हरियाणा बिजली, ये मेव मैंने गलत लिख दिया है, मे आएगा। हरियाणा सरकार द्वारा हाल ही में उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम के उपभोक्ताओं के लिए मिस्ड कॉल अलर्ट के लिए कौन सा नंबर दिया है? यह उत्तर भारत के लिए। और नीचे अगला क्वेश्चन आता है दक्षिण सॉरी उत्तर हरियाणा के लिए। और अगला क्वेश्चन आता है दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम के लिए। तो नंबर आप दोनों देख लीजिए, आराम से नोट कर लीजिए। मैं बोलूँगा नहीं, बोलने में कंफ्यूज हो जाएँगे। ओके, अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पर। पशु किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत ऋण के रूप में कितने रुपए तक की राशि दी जाती है? तो पशु किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत ऋण के रूप में तीन लाख रुपए तक ऋण के लिए राशि दी जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, मुख्यमंत्री द्वारा किसान महापंचायत में किस जगह से लोगों के साथ बात की गई? तो हाल ही में 10 जनवरी 2021 को मुख्यमंत्री ने किसान महापंचायत के लिए कैमला गाँव करनाल से लोगों से सीधी बात की थी। नेक्स्ट, हाल ही में हरियाणा सरकार के किस व्यक्ति का चयन भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में हुआ है? तो हरियाणा के मुकलान हिसार गाँव के अशोक का, हरियाणा के मुकलान हिसार गाँव के अशोक का भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में चयन हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, हरियाणा सरकार के द्वारा कितनी योजनाओं को सभी के लिए ऑनलाइन कर दिया है? ये अंत्योदय सरल हरियाणा जो की जो एक अपने पोर्टल है उसकी बात चल रही है। तो कितनी को? पांच सौ उनचास योजनाओं को ऑनलाइन कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, हाल ही में हरियाणा का पहला ई चार्जिंग स्टेशन कहाँ खुला है? ये जो व्हीकल्स को चार्जिंग करने की बात चल रही है, ई चार्जिंग पहला स्टेशन खुला है पंचकुला में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, हाल ही में श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 306 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी से मादर, ये मादर जगह कहाँ पड़ती है? ये पड़ती है जयपुर में। रेवाड़ी से मादर किस रेलवे कॉरिडोर, रेलवे कॉरिडोर किस काम के लिए? मालगाड़ी, जो माल की ढुलाई है ना उसकी बात चल रही है, तो किस रेलवे कॉरिडोर का उद्घाटन किया है? तो इसका नाम है डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर। ठीक है, फ्राइट यानी कि माल ढोने वाली। ओके, सात जनवरी 2021 को हुआ है इसका डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। ये कहाँ से कहाँ तक है? रेवाड़ी से मादर नामक जगह तक। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया? यहाँ बात आई है पद्म पुरस्कार, इसमें तीनों आ जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्म श्री। तो टोटल मिला है सात प्लस दस प्लस एक सौ दो, यानी कि एक सौ उन्नीस लोगों को। अब बात आ जाती है हमारे हरियाणा के लिए। हरियाणा के कितने लोगों को पद्म पुरस्कार मिला है? टोटल तीन। भाई दो को मिला है पद्म भूषण और एक को मिला है पद्म श्री। याद रखेंगे, आगे आ जाता है अगला क्वेश्चन भी। नेक्स्ट, हरियाणा में कितने लोगों को पद्म भूषण मिला है? एक को। किसको मिला है? श्री तरलोचन सिंह को। किस काम के लिए? पब्लिक अफेयर्स के लिए। ओके, नेक्स्ट, कितने लोगों को पद्म श्री मिला है? दो को। किस किस को मिला है? श्री जय भगवान गोयल। किस मामले में? Literature and education. दूसरा व्यक्ति कौन है? श्री वीरेंद्र सिंह, स्पोर्ट्स में कुश्ती के प्लेयर हैं। गाँव कौन सा है? सांसरोली झज्जर। और ये भाई साहब वीरेंद्र सिंह जो है ना, गुंगा पहलवान के नाम से फ़ेमस है, याद रखेंगे। ओके, अभी जो पद्म विभूषण मिले हैं सात और पद्म भूषण मिले हैं दस, इनके बारे में भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन कुछ भी बन सकता है। तो जान लेते हैं, पहले पद्म विभूषण सात लोगों को मिला है। पहला व्यक्ति कौन है? शिंजो आबे, पब्लिक अफेयर्स में, जापान के। आप देख लीजिए, बोलने की रिक्वायरमेंट नहीं है, इसका एक हल्का सा पॉज करके और पढ़ लीजिए। चंद सेकंड के लिए मैं रुक जाता हूँ। ये पद्म भूषण है दस को। इसके बाद 102 लोगों को पद्मश्री है, लेकिन वो मैंने नाम इसमें जानबूझ के नहीं डाले, इतने नाम याद भी नहीं हो पाएँगे। हो गए एक सौ उन्नीस। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हरियाणा में साइबर अपराध को रोकने के लिए कौन से केंद्र स्थापित होंगे? तो हरियाणा में साइबर अपराध को रोकने के लिए क्षेत्रीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र ये स्थापित किए जाएँगे, यानी कि लोकल क्षेत्र में ऐसे केंद्र स्थापित किए जाएँगे, चार पाँच छह गाँवों के आसपास एक स्थापित कर दिया जाएगा। तो क्षेत्रीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, हरियाणा में कहाँ पर पर्यटन अनुकूल अनुकूलन राज्य स्तरीय संग्रहालय स्थापित होगा? भाई ये कौन सा है? पर्यटन अनुकूलन राज्य स्तरीय संग्रहालय कहाँ पर है? होगा पंचकुला में होगा। नेक्स्ट, हरियाणा के किस व्यक्ति ने हीलिंग हिमालयाज नाम से अभियान चलाकर हिमालय के अलग अलग भागों से कचरे को साफ किया? बहुत अच्छा काम किया है मोदी जी ने, मन की बात में इनका नाम भी लिया था, इनकी तारीफ भी की। तो ये हरियाणा के कौन है? भाई साहब प्रदीप सांगवान जी है, गुरुग्राम के रहने वाले। ओके, Question number forty three, Manohar Lal Khattar ji द्वारा सरकार के अनुसार फाइव एस का मतलब क्या है? तो हाल ही में मनोहर लाल खट्टर जी ने फाइव एस का एक सूत्र दिया था। तो इस फाइव एस का क्या मतलब है? शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वावलंबन, सुरक्षा और स्वाभिमान। भाई पूछ रहे हैं, पता नहीं क्या पूछ दिया जाएगा एचएससी के द्वारा, पता होना चाहिए, ज़्यादा नहीं है, पचपन छप्पन क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, हरियाणा सरकार के द्वारा किसानों को टपका सिंचाई प्रणाली को प्रोत्साहन देने के लिए कितनी सब्सिडी दी जा रही है? टपका तो जानते हैं ना आप, जो टपक टपक करके पानी गिरता रहता है वो है टपका सिंचाई। तो इसके लिए जो सब्सिडी दी जा रही है पिचासी से हंड्रेड परसेंट तक दी जा रही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, छत्तीसवीं नेशनल योगा स्पोर्ट्स कप 2020-21 किसने जीता? तो छत्तीसवां नेशनल योगा स्पोर्ट्स कप 2020-21 देवेंद्र सिंह ने जीता। कहां के रहने वाले हैं? घरोंडा के। कहां पर है? करनाल में। क्वेश्चन नंबर 46, हरियाणा की कौन बेटी एमएमए वन चैंपियनशिप की विनर रही? तो ये रही रितु फोगाट। क्वेश्चन नंबर 47, हाल ही में हरियाणा सरकार द्वारा छात्रों को कितने टैब का वितरण किया गया? टैब बोले तो टैबलेट्स जो होते हैं, मोबाइल फोन्स, तो 8.2 लाख स्टूडेंट्स को, छात्रों को ये टैब वितरण किए गए हैं ताकि वो अपनी ऑनलाइन एजुकेशन को प्राप्त कर सके। और जैसे ये लोग प्लस टू क्लास क्लियर करेंगे, पास हो जाएँगे, ये टैब जमा हो जाएँगे गवर्नमेंट के पास स्कूलों में। क्वेश्चन नंबर 48, हाल ही में सर छोटू राम पुण्यतिथि कब मनाई गई? तो हाल ही में 9 जनवरी को सर छोटू राम जी की पुण्यतिथि मनाई गई थी। 9 जनवरी जनवरी 1945 को उनका देहांत हो गया था। और उनकी जयंती कब होती है? वो होती है 24 नवंबर को। 24 नवंबर 1881 को उनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर 49, हरियाणा में दुर्गा टीम के लिए कितनी महिलाओं की भर्ती की जाएगी? तो अभी आप सभी देख भी रहे होंगे, हरियाणा पुलिस की तैयारी भी कर रहे हैं, सात हजार समथिंग वैकेंसीज भी आई है। तो उससे हमारा मतलब कम बनता है क्वेश्चन का। क्वेश्चन यहां से निकलता है कि उसमें दुर्गा टीम के लिए महिलाओं की जो भर्ती की जाएगी उसके लिए कितने पद है? 698, याद रखेंगे। भाई चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों में भी शेयर कर दो। ओके, हरियाणा के सभी महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय कब तक तंबाकू फ्री करने का सरकार का उद्देश्य था? तो हरियाणा के सभी महाविद्यालय और विश्वविद्यालय को 26 जनवरी 2021 तक तंबाकू फ्री करने का सरकार का एक उद्देश्य था। वैसे टोबैको डे कब मनाया जाता है? तंबाकू दिवस 31 मई को, याद रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन, हरियाणा, सॉरी, सरकार के अनुसार कब तक किसानों की आय को दोगुना कर दिया जाएगा? तो 2020 तक सरकार के के अनुसार किसानों की आय को दोगुना कर दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52 ये रिपीट हो गया है। ओके, कोई बात नहीं 53 पे चलते हैं। तिगांव फरीदाबाद के राजकीय सरकारी कॉलेज का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका कर दिया गया है शहीद स्मारक पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज। क्या कर दिया गया है? शहीद स्मारक पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज हाल ही में किया गया इसी महीने में। ओके, क्वेश्चन नंबर 54 बल्लभगढ़ के राजकीय महिला कॉलेज का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? ये भाई इसका भी नाम बदल दिया। क्या कर दिया है? बल्लभगढ़ के राजकीय महिला कॉलेज का नाम बदलकर सुषमा स्वराज राजकीय महिला कॉलेज कर दिया है। फिर सुनेंगे, बल्लभगढ़ के राजकीय महिला कॉलेज का नाम बदलकर सुषमा स्वराज राजकीय महिला कॉलेज कर दिया गया है। ओके भाई, जनवरी महीना पूरा चला गया है तो जनवरी महीने में जितने भी दिन आए, दिवस आए, उनको और थोड़ा देख लेते हैं। चार जनवरी को लुइस ब्रेल दिवस मनाया जाता है। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस और विश्व हास्य दिवस दोनों मनाए जाते हैं। इसके बाद बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस ये मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस होता है। ये दिवस आ जाते हैं और गांठ फंसा देते हैं अच्छी तरह, इसलिए इनको भी याद करना बहुत जरूरी है। तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती पर। यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहली बार पराक्रम दिवस के रूप में तेईस जनवरी को मनाया गया है सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पर। पच्चीस जनवरी भारतीय पर्यटन दिवस और मतदाता दिवस दोनों होता है। चौबीस जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस होता है। छब्बीस जनवरी भारतीय गणतंत्र दिवस होता है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस दोनों होते हैं 26 जनवरी को। अभी 30 जनवरी को क्या होता है? शहीद दिवस होता है, गांधी की पुण्यतिथि, महात्मा गांधी की पुण्यतिथि। और क्या होता है? सर्वोदय दिवस होता है। और क्या होता है? कुष्ठ निवारण दिवस होता है। तीनों होते हैं 30 जनवरी को। ओके, यहाँ पे जो हमारा आज का अध्याय है वो समाप्त होता है। मैं आपसे फिर कहना चाहूंगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर अच्छा लगा है तो पक्का शेयर करें और कुछ कमियां होती हैं तो प्लीज मुझे जरूर व्हाट्सएप पर बताएं eight seven two seven zero nine zero three zero eight के ऊपर। ओके, thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।